Define thinking and nature of the thinking. Thinking क्या है और नेचर क्या है THINKING का। THINKING मतलब ब्रेन स्टॉर्मिंग, मतलब सोचना समझना विचार करना। THINKING एक मेंटल एक्टिविटी है, मतलब दिमाग में चलने वाली एक्टिविटी है। Directed at solving a problem, काम करे किस चीज़ में, किसी प्रॉब्लम को सोल्व करने में। हम सोचते क्यों हैं? क्योंकि हमें कुछ ना कुछ सॉल्व करना है, कहीं ना कहीं हम उलझे हुए हैं, उसे सॉर्ट आउट करना है। मेकिंग इन्फेरेंस मतलब रिजल्ट निकालना है। जजिंग सर्टन फैक्ट्स, कुछ फैक्ट्स को देखना है कि ठीक है कि नहीं है। And deciding and choosing between options, मतलब THINKING अगर हम कहीं कन्फ्यूजन पे हैं, किसी गोल पर पहुंचना चाहते हैं, कोई दिक्कत है, तो इन सब चीज़ों को करने के लिए हमें करनी पड़ती है THINKING। THINKING is a higher mental process, छोटी मोटी बात नहीं है, सिंपल प्रोसेस नहीं है, अच्छा मेंटल वर्क इसमें होता है। THINKING एक हायर मेंटल प्रोसेस है through which we manipulate and analyse acquired और एग्जिस्टिंग इंफॉर्मेशन। जो इन्फॉर्मेशन हमारे पास है उसी से हम सॉर्ट आउट करने की कोशिश करते हैं या नई चीज़ पता करने की कोशिश करते हैं या प्रॉब्लम को सोल्व करने की कोशिश करते हैं। Such manipulation and analysis occur by means of abstracting, जो हमारे पास इन्फॉर्मेशन है उसमें कुछ एब्स्ट्रैक्ट करना है, कोई कुछ रीजनिंग करनी है, कुछ इमेजिंग कर, इमेजिनिंग करनी है, problem solving, judging and decision making. जो भी इन्फॉर्मेशन हमारे पास है उससे हम एक रिजल्ट निकालने की कोशिश करते हैं या कुछ नया ढूंढने की कोशिश करते हैं, जिस तरह से हम अपने काम कर सकें। Nature of THINKING, THINKING कैसी चीज़ है? THINKING एक is unique to human being. THINKING और इंसान, इन दोनों का आपस में रिश्ता है और किसी का नहीं। THINKING यूनिक है, यूनिक करेक्टरिस्टिक है इंसानों का, ह्यूमन बीइंग का। THINKING is the base of all cognitive activities और प्रोसेस। जो भी हम सोचते विचारते हैं उस सबका बेस THINKING है। मतलब पहले THINKING, उसके बाद सारी चीज़ें होंगी। तो बेस है THINKING। जो भी कॉग्निटिव एक्टिव-, एक्टिविटीज़ हैं, मतलब दिमाग से चलने वाले जो भी काम हैं, उनके लिए THINKING बेस है। THINKING involve manipulation and analysis of information received from the environment. देखो इन्फॉर्मेशन कहाँ से मिल रही है? इन्वायरमेंट से। इन्वायरमेंट मतलब हमारे आसपास का जो भी चीज़ें हैं, हम वहाँ से इन्फॉर्मेशन ले, ले रहे हैं, तो उसी इन्फॉर्मेशन से THINKING की शुरुआत होगी। मतलब कहीं ना कहीं से कुछ ना कुछ तो मिलना चाहिए ना, तभी हम सोचेंगे। मतलब हमारे पास कुछ नहीं है तो हम क्या सोचेंगे? तो हमारे पास कुछ होना चाहिए, कुछ इन्फॉर्मेशन होनी चाहिए। THINKING गोल डायरेक्टेड है। THINKING की जा रही है किसी ना किसी गोल को ध्यान में रख के। कोई ना कोई, जैसे हमें कोई ना कोई दिक्कत है, कोई ना कोई प्रॉब्लम है, उसे सोल्व करने के लिए THINKING की जा रही है। तो THINKING एक गोल डायरेक्टेड प्रोसेस है, मतलब गोल की साइड जाने वाला प्रोसेस है। THINKING एक इंटरनल मेंटल प्रोसेस है, मतलब हमारे अंदर चलने वाला प्रोसेस है। हाथ पैर नहीं चल रहे हैं इसमें, दिमाग चल रहा है। THINKING relies on the knowledge we already possess. THINKING हम उस बारे में कर सकते हैं जिस चीज़ की हमें नॉलेज हो, जिसकी नॉलेज ही ना हो उसके बारे में नहीं कर सकते हो।